हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। तो सीयूईटी के एडमिशन स्टार्ट कर दिए, बहुत सारी यूनिवर्सिटी ने अलग अलग वीडियोस में बना चुका हूं और अभी बस दिमाग में क्या लिया है कि कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी है। तो आप सभी के लिए पूरी यूनिवर्सिटी का ओवरव्यू लेके हम यहाँ आ रहे हैं और उसी श्रृंखला में आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले Central University Of Karnataka, क्योंकि इन्होंने भी एडमिशन प्रोसेस चालू कर दी है तो बहुत सारे बच्चे इसके लिए सोच रहे हैं कि क्या ये लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है अगर पसंद आए तो दोस्तों में शेयर जरूर करना है, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की हर छोटी बड़ी जानकारी आपको यहां इसी चैनल पर सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। Central University Of Karnataka का ओवरव्यू हम यहां देखने वाले हैं। सबसे पहले अगर बात करें Central University Of Karnataka की तो भाई ये सीयू के कहलाती है, इसलिए भी याद रखना कई बार हम शॉर्ट फॉर्म में सीयू के इसको बोल सकते हैं। इसको बताएं तो भैया इसका स्टैब्लिशमेंट जो है act of parliament number three of 2009, 2009 के तीसरे नंबर का एक्ट ऑफ पार्लियामेंट था, उसके बिहाफ पर उसका एस्टैब्लिशमेंट किया गया है कहां, कलाबुरागी कर्नाटका में। और यह 16 नए सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जो नए बनाए गए थे सरकार के द्वारा, उसमें एक हुआ करता था। उस समय की बात है जब भैया यूजीसी ने 11वां प्लान स्टार्ट किया था, 11th plan period में, ठीक है ना भाई। तो यहां पर मतलब 11वीं योजना, पंचवर्षीय योजना उसके बाद चल रही, ठीक है। तो क्यों करी थी, क्योंकि यहां पर इक्विटी और एक्सेस जो नहीं मिल पा रहा है लोगों को, गरीब लोगों को पढ़ाई में, और जो कमजोर वर्ग के लोग हैं उनके लिए भी ये ग्रेजुएट एनरोलमेंट रेशियो वगैरह जो कम हुआ कर रहा था, टोटल 11% एवरेज हुआ कर रहा था नेशनल एवरेज, इसको बढ़ाने के लिए नए कितने भाई गवर्नमेंट ने 16 नई सेंट्रल यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश करी थी 2009 में। उसी समय Central University Of Karnataka को भी स्टैब्लिश करा गया था। हाईलाइट्स की बात करें तो भैया एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ है, 2009 में, जो हम यहां पर देख चुके हैं। कैंपस की साइज है भैया छह सौ चौवन एकड़ में फैला हुआ अच्छा भव्य आपका ये यूनिवर्सिटी है। रिकॉग्नाइज्ड बाय नैक, यूजीसी एंड एआईयू, ये तीनों के द्वारा यहां पर रिकॉग्नाइज्ड है। साथ ही साथ इंस्टीट्यूट सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, हमने बात करी हुई है, सो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, पब्लिक इंस्टीट्यूट है। एक्सेप्टेंस एग्जाम्स की बात करें तो सीयूसीईटी, जिसको सीयूईटी भी कहा जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। साथ ही साथ जेईई मेंस के द्वारा यहां पर टेक्निकल कोर्सेज में आपको एडमिशन दिया जाता है। नंबर ऑफ कोर्सेज ऑफर्ड की बात करें तो Central University Of Karnataka 40 Courses को ऑफर करती है, जो कौन-कौन से हम डिस्कस करने वाले हैं, डोंट वरी। ऑफिशियल वेबसाइट इसलिए याद रखना है क्योंकि यहीं पर इसी वेबसाइट पर आपको क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन या एप्लीकेशन प्रोसेस करनी है। तो क्या है भैया, C U K dot A C dot I N, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के माध्यम से एडमिशन प्रोसेस हो पाएगी कर्नाटका यूनिवर्सिटी में, ठीक है। चलिए जेंडर इंटेक की अगर बात करी जाए तो ये कोएड यूनिवर्सिटी है, मतलब मेल और फीमेल दोनों यहां पर एक साथ पढ़ते हैं, याद रखिएगा, ठीक है।
तो कोएड यूनिवर्सिटी है। और एप्लीकेशन मोड की बात करी जाए तो अभी हर यूनिवर्सिटी में मैक्सिमम जगहों पर ऑनलाइन एडमिशन की प्रक्रिया ही जारी है। डिपार्टमेंट्स की बात करी जाए तो यहां पर बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, school of humanities and languages, इसके अलावा education and training, school of earth science, school of social and behavioural science, इसके अलावा बिजनेस स्टडीज हो गया, फिजिकल साइंस हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, इंजीनियरिंग हो गया, केमिकल साइंस हो गया, लाइफ साइंसेस हो गया, ये सभी के सभी डिपार्टमेंट्स हैं किसके, Central University Of Karnataka के। इसी के अंतर्गत अलग अलग कोर्सेज ऑफर करे जाते हैं। स्कॉलरशिप्स की बात करें भाई तो यहां पर बहुत सारे बच्चों को इंकरेज करने के लिए यहां पर मेरिट बेस्ड, साथ ही साथ आपकी पर्टिकुलर कास्ट बेस्ड जो भी जो गरीब तबके से लोग भगाते हैं उनके लिए बहुत सारी स्कॉलरशिप ऑफर करी जाती है Central University Of Karnataka की। अगर बात करें तो मेरिट कम मीन स्कॉलरशिप है। मेरिट कम मतलब अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं, तेज हैं और मेरिट लिस्ट में आते हैं तो उसके थ्रू भी आपको स्कॉलरशिप दी जाती है। साथ ही साथ पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स भी हैं यहाँ पे। पोस्ट मैट्रिक्स यानी कि आपने बारहवीं के बाद अच्छा प्रदर्शन किया तो उसकी भी आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है। ओबीसी के लिए अलग ओबीसी स्कॉलरशिप्स यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है। स्कॉलरशिप फॉर एससी एसटीज के लिए, मतलब जो भी schedule caste and schedule tribe category से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अलग से स्कॉलरशिप दी जाती है। और गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका की तरफ से भी बहुत सारी स्कॉलरशिप यहाँ ऑफर करी जाती है ताकि भाई पढ़ाई में कमी ना हो पाए और हम क्या है एजुकेशन लेवल को बढ़ा पाए। तो भाई इसीलिए बहुत सारी स्कॉलरशिप है यहाँ पे, तो वो तो कोई समस्या है नहीं। एडमिशन क्राइटेरिया और प्रोसेस की अगर बात करी जाए तो हमें पता है कि ऑनलाइन ही सारे एडमिशन होने हैं। तो सीयू के admission all courses done through the Central University Common Entrance Test, इसको बोला जा रहा है Central University Common Entrance Test, जो अब क्या कर दिया है सीयूईटी कर दिया है, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है। सो सीयूसीटी या सीयूईटी दोनों आप यही बात कर रहे हैं। इसके द्वारा इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटीज इंडिया जो हर साल कराती थी उसको अब सीयूईटी कर दिया गया है, ठीक है। एनटीए के द्वारा इसको क्या किया जा रहा है, ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है इस टेस्ट को, और जो हो चुका है इस साल का और उसके नंबर्स जो है उसकी स्कोर कार्ड वगैरह भी रिलीज कर दिएगा। उसी के बेसिस पर अब एडमिशंस हो रहे हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में। सारी की सारी 45 यूनिवर्सिटीज जो है वो सीयूईटी को मान्यता दे चुकी हैं। तो कट ऑफ की अगर बात करें तो यहां पर जो भी कट ऑफ रहेगा रिलीज करने के बाद उसके बेसिस पर यूनिवर्सिटी यहां पर क्या करेंगे, एडमिशन प्रोवाइड करेंगे। तो आपको क्या करना पड़ेगा, एडमिशन करना पड़ेगा एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन फुलफिल करके पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी का, ठीक है। सीयू के admission process conducted through the online mode, ये हमने डिस्कस कर लिया है। ऑनलाइन मोड ओनली लिखा हुआ है, केवल ऑनलाइन मोड में ही यहां पर एडमिशन प्रोसेस कराई जाएगी। तेरह अक्टूबर जो कि आने वाला है, याद रखिएगा तेरह अक्टूबर जो है वो लास्ट डेट है, ये याद रखना है, हमने इस पर भी डिस्कस किया हुआ है। ये लास्ट डेट है सीयू के एडमिशन 2022 की, ठीक है ना। इसको याद रख लीजिए, अगर आप चाह रहे हैं एडमिशन लेना तो भैया बिल्कुल भी देर नहीं करना है, आपको ऑनलाइन जाके आपको एप्लीकेशन कर देना है एडमिशन के लिए। यानी University offers program in commerce field के जितने स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, साइंस फील्ड के बच्चों के लिए लॉ हो गया, आर्ट साइड हो गया, एजुकेशन एंड मैनेजमेंट फील्ड के सारे के सारे स्टूडेंट्स के लिए इतने सारे प्रोग्राम्स ऑफर कर रही है सीयू के। Student must have the certificate from the CUET national board, मतलब याद रखिएगा ये सीयूईटी है, इसको मैं बार बार बता रहा हूं, आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। उसको एलिजिबिलिटी का जो स्कोर कार्ड है वो लगेगा यहाँ पर ऑनलाइन जब आप फुलफिल कर रहे हैं एप्लीकेशन फॉर्म। तो university also request the certificate and mark sheets from the last qualifying level of PG और यूजी एडमिशन। अगर आप यूजी एडमिशन के लिए चाह रहे हैं तो भाई ट्वेल्थ क्लास के आपके सर्टिफिकेट्स लगने वाले हैं, और अगर PG program, post graduation program में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो भाई आपके यूजी के सर्टिफिकेट्स भी लगने वाले हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन फी जो है भैया वो हजार रुपए की है, किसके लिए? जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, याद रखिएगा। साथ ही साथ जो एससीज एंड एसटीज कैटेगरी से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भैया साढ़े चार सौ रुपया यहां पर क्या होगा, और पीडब्ल्यूडी जो कैटेगरी के लोग हैं उनको क्या है भैया फी पे नहीं करनी है, एक्सक्लूड कर दिया गया है, पैसे नहीं जमा करना पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को, ऐसा ही हो जाएगा, आपको बस भर देना है, अपने सर्टिफिकेट्स वगैरह देने हैं। अगर बीटेक प्रोग्राम आप करना चाह रहे हैं, यानी टेक्नोलॉजी से आप क्या बैचलरेट करना चाह रहे हैं, तो एडमिशंस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो जेईई मेंस का एग्जाम आपने दिया था उसका एंट्रेंस एग्जाम के जो मार्क्स हुए हैं उसके बेसिस पर आपको बीटेक प्रोग्राम में एंट्रेंस एडमिशन मिल जाएगा यहाँ पे। और अगर एमबीए प्रोग्राम आप करना चाह रहे हैं, एमबीए कोर्सेज करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए क्या करना होगा, क्वालिफाइंग टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा और ग्रुप डिस्कशन होगा, ये आपको फुलफिल करना पड़ेगा, उसके बाद ही यहाँ पर एमबीए प्रोग्राम में आपको एडमिशन दिया जा पाएगा। दो हजार बाईस तेईस का जो एडमिशन हो रहा है वो सेशन क्या है, स्टार्ट होगा मार्च में, ठीक है। साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऑनलाइन होगी यूनिवर्सिटी एडमिशन टैब पर, आप वहां यूनिवर्सिटी की साइट पे जाएंगे तो वहां आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। The institute has established the career counselling cell and the placement cell that's क्या करेगी, असिस्ट ग्रेजुएशन ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट, जो स्टूडेंट है उनके लिए ट्रेनिंग एंड Placement सेल है, टीपी जिसको कहा जाता है, टीएनपी सेल। उसमें क्या होगा कि बच्चों को गाइड किया जाएगा, असिस्ट किया जाएगा, ताकि वो फर्दर आगे की प्रोसेस के लिए, भाई अगर आप जॉब करना चाह रहे हैं तो प्लेसमेंट्स के लिए यहाँ पर, और नहीं तो आपको इंटर्नशिप वगैरह के लिए भी आपको यहाँ सारे गाइडेंस या गाइड किया जाएगा। Institute has the managed to secure 100% placement cell. भैया याद रखिएगा बहुत अच्छा इनका रिकॉर्ड रहा है, 100% Placement का रिकॉर्ड है इनका, ठीक है। The graduates are placed in prestigious companies and earn the large salary packages. बहुत अच्छी बात है, अच्छे अच्छे बड़े बड़े पैकेजेस पर लोग गए हैं यहाँ पर। Conduct the guest lectures, company visits, ERP program, और साथ ही साथ असिस्ट करती है अपने स्टूडेंट को उनके करियर जर्नी के लिए, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी ये अपनी सारी जो भी इनकी कार्य हैं कॉलेज के, यूनिवर्सिटी के, अपनी तरफ से उन सभी का निर्वहन करती है बड़े अच्छे से, ऐसा ही इनने बोला है सीओके के बारे में। चलिए एप्लीकेशन फॉर्म की अगर बात करी जाए तो Central University of Karnataka takes admission 22 और 3 on the basis of Central University Common Entrance Test CUCET बोल रहे हैं इसको, CUET है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर यूजी प्रोग्राम, पीजी प्रोग्राम और डॉक्टरल प्रोग्राम के लिए भी सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल है, बहुत सारे, ठीक है। Student have to clear entrance test for the admission, ये हमें पता है। और also required to fill the application form online. अगर आप फॉर्म ही नहीं भरेंगे तो कैसे आप आएंगे मेरिट लिस्ट में, ये भी एक समस्या है, तो इसको फॉर्म फिल करेंगे तभी एडमिशन हो पाएगा। Student can fill the form online and make payment of the application fee. अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो फी वगैरह आपको पे करना है फॉर्म भरने के बाद, नहीं तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, है ना, याद रखिएगा। कोर्सेज और उनकी फी क्या है यहाँ देखें तो सीयूके की बात करें, Central University Of Karnataka 40 Courses को ऑफर करती है, जिसमें से आर्ट्स के हैं, ह्यूमैनिटीज के कोर्सेज हैं, मैनेजमेंट के कोर्सेज हैं, साइंस के हैं और इंजीनियरिंग स्ट्रीम के। ये 40 कोर्सेज जो है ऑफर कर रही है सीयूके। और यूनिवर्सिटी है 16 डिपार्टमेंट्स, जिनमें से कुछ की तो हमने बात करी हुई थी, ठीक है। Spread in the 8 schools, 8 schools में 16 अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं और एक सेंटर के अंतर्गत ये सभी है। यहाँ पर 9 डुअल डिग्री के इंटीग्रेटेड कोर्सेज जो होते हैं ना, डुअल डिग्री प्रोग्राम्स भी दिए जाते हैं। 15 पीजी प्रोग्राम ये ऑफर कर रहे हैं और 16 रिसर्च प्रोग्राम ऑफर कर रहे हैं। Some of the popular courses are mention below, नीचे हैं जो हम डिस्कस करने वाले हैं, डोंट वरी, ठीक है। चलिए, एमएससी प्रोग्राम है, ये पीजी प्रोग्राम है, याद रखिएगा पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए मास्टर ऑफ साइंस। 11 कोर्सेज ये ऑफर कर रहे हैं यहाँ पे, 11 कोर्सेज मतलब अलग-अलग स्ट्रीम के लिए एमएससी प्रोग्राम रहेगा, जिसके लिए टोटल ट्यूशन फी की अगर बात करी जाए तो 16.06 के है और ये प्रोग्राम जो है यहाँ पर अट्ठाईस, ट्वेंटी एट पॉइंट एट फोर के से सिक्सटी पॉइंट जीरो सिक्स के तक के अलग-अलग 11 प्रोग्राम्स है ना, तो सब में अलग-अलग ट्यूशन फी है और ये प्रोग्राम्स 2 से 5 साल के यहाँ पर हैं। साथ ही साथ एलिजिबिलिटी की बात करी जाए तो अगर आप ऐसा प्रोग्राम कर रहे हैं 2 से 5 साल के ड्यूअल डिग्री प्रोग्राम भी है ना यहाँ पे, तो 12th होने चाहिए और 50% मार्क्स आपकी होने चाहिए। साथ ही साथ अगर आप डायरेक्ट वाला 2 साल प्रोग्राम कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए 50% मार्क्स से। एग्जाम्स की बात करें तो CUET वाला जो पीजी वाला आपका एग्जामिनेशन था वो, और भी अगर सिंगल आप यूजी वाला कोर्स करना चाह रहे हैं सिंगल वाला, तो यूजी वाला आपको C U C, uh, CUET examination होना चाहिए कंडक्ट। बीएससी प्रोग्राम अगर आप करना चाह रहे हैं बैचलर ऑफ साइंस, 9 कोर्सेज यहाँ पे ऑफर कर रहे हैं, जिसकी फी की अगर बात करें तो twen-, uh, thirty one point two two K, इकतीस हजार रुपए से स्टार्ट होके 60,000 तक के यहाँ पर, अ, फी है कोर्सेज की, और 3 टू 5 ईयर के ये प्रोग्राम्स हैं, याद रखिएगा। साथ ही साथ अगर आप बीएससी स्टार्ट कर रहे हैं तो 12th पास होना चाहिए 50% मार्क्स से। एग्जाम आपने CUET UG वाला 2022 वाला कंडक्ट किया हो, दिया हो, उसके बाद ही आपको ये हो पाएगा। एमसीए प्रोग्राम आप करना चाह रहे हैं, मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन एक कोर्स ऑफर किया है। टोटल ट्यूशन फी एक बार वेरी हो रही है तो एक बार चेक कर लीजिएगा प्लीज इसको।
साथ ही साथ इसके लिए आपको क्या है, एमसीए प्रोग्राम है, मास्टर प्रोग्राम है, तो भाई ग्रेजुएशन होना जरूरी है, 50% आपकी मार्क्स होने चाहिए, एग्रीगेट एग्जाम आपने जो पीजी वाला सीयूईटी है वो दिया हो, ये जरूरी है। एमबीए प्रोग्राम आप करना चाह रहे हैं, पीजीडीएम प्रोग्राम करना चाह रहे हैं, ये दो Courses हैं यहाँ पे अवेलेबल। इनकी फी आपकी वेरी होती रहती है, इसलिए एक बार प्लीज चेक कर लीजिएगा। साथ ही साथ इसके लिए भी ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स आपके होने चाहिए और सीयूईटी का पीजी वाला एग्जाम आपने दिया हो। एमए करना चाह रहे हैं, मास्टर, मास्टर ऑफ आर्ट्स, ये 12 Courses हैं, 12 अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए स्पेशलाइजेशंस के साथ एमए ये करा रहे हैं, जिसकी फी अगर बात करें तो 50.12 के से स्टार्ट हो गए, 53.65 के जो ये फी है, टोटल फी अलग अलग Courses के लिए याद रखिएगा, ठीक है। 2 से 5 साल का ये प्रोग्राम है अगेन। और यहाँ अगर आप डायरेक्ट करना चाह रहे हैं तो टेंथ में आपके 50%, ट्वेल्थ में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स होने चाहिए। साथ ही साथ सीयूईटी वाला पीजी प्रोग्राम आपने किया हो, मतलब जो एग्जाम हुआ था उसको आपने दिया हो और रिजल्ट आ तो चुका ही, स्कोर कार्ड उसका होना चाहिए, सीयूईटी वाला एग्जाम आप दे सकते हैं। और बहुत सारे Courses हैं जिसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इनकी वेबसाइट के होम पेज पे जाके Courses पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे Courses यहाँ पर मिल जाएंगे, Fees वगैरह आपको वहां प्राप्त हो जाएगी। Placements की बात करें तो भैया सबसे बड़ी बात तो ये है, हम पढ़ तो लेंगे लेकिन Placement का क्या कैसी व्यवस्था है तब तो हम जाए, है ना। सो Placement हर यूनिवर्सिटी में बहुत इंपॉर्टेंट होता है और यहाँ तो ये बोल रहे हैं कि 100% Placement रिकॉर्ड है हमारे, हालांकि हर यूनिवर्सिटी यही बोलती है, लेकिन ठीक है। Central University of Karnataka campus has been visited by the companies over the years, 2009 से कर ही रही है भाई, विजिट कर रही हैं बच्चों के लिए। और कंपनी क्या कर रही है, यहाँ पर Placement ले रही हैं, दे रही हैं। तो यहाँ पर आईएनजी वैश्य बैंक हुआ कर रहा था, इन्होंने क्या किया, सीयू के मतलब Central University Of Karnataka के स्टूडेंट जो थे कॉमर्स और मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के, यहाँ पर उनको क्या किया हुआ है, 2013 में रिक्रूट करा था। सेम ईयर एमबीए स्टूडेंट्स की बात करें तो वो भी रिक्रूट किए गए थे किसके द्वारा, मैसर्स एनर्जी, ठीक है, बेंगलोर की ये कंपनी है, इसके द्वारा। और अगर बात करें एक्सिस बैंक भी आई थी भाई, ठीक है, इन्होंने भी क्या करा था, कैंपस लिया था और बहुत सारे स्टूडेंट को फाइनल Placement दिया था। साथ ही साथ विल्सरी, ये मल्टीनेशनल इंश्योरेंस कंपनी है, इसने भी भाई सीयू के आए और यहाँ पर बच्चों को 2015 में स्कूल ऑफ अर्थ साइंस के बच्चों को क्या किया था, रिक्रूट किया हुआ था, ठीक है, Placement इनको दिया हुआ था। ग्लोबल टेक्नो शिक्षा एंड इन्फोटेक, ये भी कंपनी है जो आई थी भैया, कैंपस लिया था इन्होंने मार्च 2016 में और बच्चों को Placement दिया था, याद रखिएगा। तो अच्छे अच्छे रिक्रूटर्स हैं यहाँ पे, कंपनीज आती रहती हैं। कौन कौन से इनके जो टॉप रिक्रूटर्स हैं उनकी अगर बात करी जाए तो आईएनजी वैश्य बैंक हो गया, इन्फोथिंक टेक्नोलॉजी लिमिटेड हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, मिलेनियम एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड हो गया, वेल्सरी हो गया, हुवाई टेक्नोलॉजीज हो गया, एल ए एल एम है ना, कंसल्टेंसी सर्विसेज हो गया, ये इनब्रिज।
solution private limited. तो बड़े बड़ी यहाँ पर टॉप मोस्ट रिक्रूटर रहे हैं इनके। फैसिलिटीज क्या क्या प्रोवाइड करती है सीयू के, तो भैया Central University Of Karnataka का कैंपस जो है, campus house, state of the art infrastructure including hostels यहाँ पर हैं बच्चों मतलब दोनों के लिए, मैन एंड वुमेन, है ना, मेल्स एंड फीमेल्स के लिए। कैफेटेरिया भी है, बैंक भी है, एटीएम भी है, हेल्थ केयर की फैसिलिटी भी है, साथ ही साथ लाइब्रेरी भी है। और अगर हाईलाइट्स में बात करी जाए तो बहुत सारी चीजें हैं जो कि आप देख पा रहे होंगे क्या क्या व्यवस्था है। लाइब्रेरी की है ही, कैफेटेरिया है ही, हॉस्टल फैसिलिटी है, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स है, डिजिटल सर्विस है, वाईफाई कैंपस है, हॉस्पिटल है, मेडिकल के अलावा जिम की व्यवस्था भी है, कन्वीनियंस स्टोर है, लैब्स, अदर्स। तो बहुत सारी जो नॉर्मल फैसिलिटी हर यूनिवर्सिटी में जो होती है वो तो होंगी ही आपकी यहाँ पे, ठीक है ना। सो ये तो सारी बात हो गई किसकी, Central University Of Karnataka की। और इसी के साथ अगर अब भी कोई डाउट बचा हो Central University Of Karnataka के लिए तो भाई कमेंट करके बता दीजिए कि सर ये समस्या है, तो हम उसको भी आपके डाउट को क्लियर कर देंगे। लेकिन भाई एडमिशन लेने से पहले दिमाग में डाउट नहीं होना चाहिए। तो भाई अगले वीडियो में हम क्या करेंगे, अगले कॉलेज के साथ आएंगे। तब तक के लिए करना क्या है, आपको वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करिए, दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी के हर जानकारी आपको यही इसी चैनल पर मिल पाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.